भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है।
हरिवंश शुक्ला जी है थाने में, उनको हमने बोला माथेरान शिविर में आप आइए। बोले हमारी धर्म पत्नी दो साल से बहुत बीमार है, उनको छोड़ के हम नहीं जा सकते हैं। तो हमने बोला क्या तकलीफ है, तो उन्होंने तकलीफ बहुत गिनाई। अभी हम डॉक्टर तो है नहीं, जानते भी नहीं कि क्या तकलीफ है। तो हमने बोला कि आप यज्ञ क्यों नहीं करते हैं? बोलते नहीं आता हमको। तो हमने बोला हम आकर सिखाएं आपको, हम बताएं जितना हमको आता है। तो हम बताते हैं, सब सामान भी लाए, तो बोलते अच्छा लाए। तो वो उन्होंने बताया घर जाकर कि उनकी पत्नी को जो तकलीफ है, मनके में उनको डी इलेवन और डी ट्वेल्व के बीच में उनको इन्फेक्शन हुआ है। और जब भी उन्होंने डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने उनको बताया इस बीमारी को ठीक होने को तीन से चार साल लगेंगे। तो हमने बोला ठीक है, हम योग तो आप कर ही रहे हैं और योग इनको कराइए और इनको ये यज्ञ आरंभ कीजिए। तभी उन्होंने यज्ञ आरंभ किया और छह महीने के बाद उनको उसको पूर्णतः आराम मिल गया। जो इन्फेक्शन था, डॉक्टर ने बताया कि इससे टीबी होने की संभावनाएं ज्यादा है। तो उन्होंने अभी छह महीने के बाद जब भी उनकी रिपोर्ट निकाली तो वो पूरा एकदम ठीक हो गया है और छह महीने में उनको आराम मिला। डॉक्टर ने बोला अब ये पूर्णतः स्वस्थ है। तो ऐसा लाभ है।
विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव। यद्भद्रं तन्न आसुव। सर्वरक्षक परमपिता परमात्मा को कृतज्ञता पूर्वक प्रणाम करते हुए आप सभी मुंबई वासी भाई बहनों और इससे अतिरिक्त अन्य भी बहुत सारी जगहों से जुड़े हुए जो भाई बहन हैं उन सबको प्रणाम करते हुए, नमन करते हुए आज हम इस यज्ञ प्रशिक्षण शिविर जो आपके लिए स्पेशल विशेष रूप से रखा गया है, इसकी आज हम शुरुआत कर रहे हैं। और इसके लिए बहन काश्मीरा जी से लेकर के संपूर्ण संगठन के माध्यम से जो पूरी टीम निर्धारित हुई है और जो विशेष रूप से अपना योगदान सहभागिता निभा रहे हैं, उन सभी भाई बहनों को मैं प्रणाम करते हुए आज हम इस सत्र की विशेष रूप से शुरुआत करेंगे। और इसमें आपको आठ दिन के अंतर्गत बहुत सारी चीजें सीखने को, देखने को, जानने को मिलेगी और इसमें यज्ञ से संबंधित संविधा, सामग्री, जड़ी बूटियां और जिस जीवन को हम जी रहे हैं उस जीवन में हमारे लिए विशेष रूप से उपयोगी कैसे हो सकता है यज्ञ, चाहे हमारा स्वास्थ्य लाभ हो, पर्यावरण का शोधन या पर्यावरण का संतुलन हो या देवी शक्तियों का पूजन हो, जो भी हमारे जीवन के विभिन्न अलग-अलग पहलू हैं उन सब में हम विशेष रूप से यज्ञ को किस प्रकार से शामिल कर सकते हैं और अपने जीवन को और उन्नत कैसे कर सकते हैं, उस विषय में आपको इन आठ दिनों के अंतर्गत विशेष रूप से बताया जाएगा। और आप लोगों को सबको लिखित रूप में संप्रेषित भी किया गया था कि क्या-क्या सामान की और वस्तुओं की हमें आवश्यकता है और किस प्रकार से हमें इसको व्यवस्थित करना है। तो आज आपके सामने जो यज्ञ करने के लिए अत्यंत आवश्यक जो चीजें हैं, जो वस्तुएं हैं, उस विषय में एक-एक वस्तु को लेकर के हम चर्चा करेंगे और आपको पहले बताएंगे कि यज्ञ की क्रिया विधि के लिए हमें जो आवश्यक अन्य द्रव्य या अन्य वस्तुएं हैं वो क्या चाहिए। सबसे पहले हमें यज्ञ करने के लिए एक हवन कुंड की आवश्यकता होती है, जो छोटा सा इस प्रकार का आप हवन कुंड अपने घर में ला सकते हैं। ये आपको नज़दीक कहीं स्टोर के ऊपर, दुकान के ऊपर, बाजार में भी ये अवेलेबल है, उपलब्ध है। इससे अतिरिक्त हमने ऑनलाइन भी इसको उपलब्ध कराने का एक प्रयास किया है, तो आप इसको सबके पास, आपके पास होगा। इस हवन कुंड का कई प्रकार हो सकते हैं, अर्थात एक तो ये अपने पास तांबे का है, क्योंकि आदर्श रूप में माना जाता है तांबा, क्योंकि तांबा धातु के ऊपर किसी भी प्रकार का जो बैक्टीरिया आदि है वो जीवित नहीं रहते हैं, तो शुद्ध रहता है। क्योंकि हम हवन कुंड हर रोज सामान्य रूप से व्यक्ति धो नहीं पाता है, दो दिन, तीन दिन, पांच दिन में, सात दिन में व्यक्ति धोता है एक बार, और उसको अच्छे से हमें साफ रखना चाहिए। यदि हम दूसरे धातु का प्रयोग करते हैं, लोहा आदि का, तो उसकी स्वच्छता के हिसाब से यदि हम देखें तो बैक्टीरिया आदि उसके ऊपर पनप सकते हैं या उत्पन्न हो सकते हैं। लेकिन जब हम तांबे का हवन कुंड लेते हैं तो उसके ऊपर वैसे ही बैक्टीरिया आदि नहीं रहते तो शुद्ध रहता है। दूसरा, इस हवन कुंड में जो तांबा धातु होती है वो सुचारू होती है, तो सुचारू होने के कारण जब उसमें हम अग्नि को प्रदीप्त करते हैं तो वर्तमान कुछ ऐसी रिसर्चें सामने आई हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है और वो अधिक मात्रा में अच्छे से होता है और उसका जो लाभ है वो हमारे इन्वायरमेंट के लिए अच्छा मिलता है, पॉजिटिव उसका इफेक्ट होता है। तो इस प्रकार का भी इसका लाभ होता है। और इसका जो शेप होता है इसमें जितना लंबा होता है उतना ही चौड़ा और सामान्य रूप से उतनी ही गहराई होती है सामान्य हवन कुंडों के लिए। उसको हमारे शास्त्रों में ज्यामितीय आकार का हवन कुंड कहा जाता है। यह जो ज्यामितीय आकार का हवन कुंड होता है उसमें एक चौथाई गहराई भी होती है।
जिसका हम सामान्य रूप से वर्तमान भाषा में देखें तो उल्टा पिरामिड जिसको कहते हैं, जैसे पिरामिड का आकार होता है उसको हम उल्टा कर दे तो हवन कुंड का शेप हो जाता है एक रूप से। तो उस प्रकार के आकार को, और इसको हमारे शास्त्रों में ज्यामितीय आकार कहा जाता है। तो इस आकार का यदि हवन कुंड होता है तो उसमें क्या होता है कि साइड में हम जो आहुति आदि देते हैं तो उस समय साइड में भी वो गिर जाती हैं तो वो बीच में चली जाती है और अन्यथा साइड में ही पड़ी रहती है। दूसरा, ऊपर से खुला रहने के कारण सुचारू रूप से हवा जितनी उस अग्नि को जलाने के लिए हमें आवश्यक होती है वो हवा उनको पर्याप्त मात्रा में मिल जाती है, तो नीचे तक में वो अच्छे से जल जाती है। यदि हम सीधा ऐसे बनाते तो उसमें नीचे पूरी तरह से हवा ना मिलने के कारण उसमें कार्बन मोनोक्साइड आदि गैसें और जो हमें ईंधन के रूप में हमने समिधा आदि का प्रयोग किया है जो अग्नि को आधार देने के लिए, तो वो भी ठीक तरीके से संपन्न नहीं हो पाता है। तो इसलिए अलग-अलग तरीकों से हम देखें तो यह जो ज्यामितीय आकार का कुंड है वो विशेष प्रकार का लाभ देने वाला होता है। और इस कुंड को, ज्यामितीय आकार के इस कुंड को सर्व लाभ के लिए, सभी प्रकार की सिद्धियों के लिए इस कुंड को प्रयुक्त हमारे शास्त्रों ने किया है। इससे अतिरिक्त हमारे शास्त्रों में अलग-अलग लाभों के लिए अलग-अलग हवन कुंडों का भी विधान है। जैसे शीतलता या ग्रीष्म ऋतु आदि में विशेष रूप से हमें शीतलता की आवश्यकता होती है तो उसके लिए चंद्र कुंड आदि की विशेष रूप से अर्धचंद्र कुंड आकार का है। फिर इससे अतिरिक्त पद्म कुंड होता है जो कमल आकार का होता है, नीचे से एक चौथा होता है, चौरस होता है, ऊपर की आगे की ऊपर की साइड में सीधा होता है, उसको पद्म कुंड कहा जाता है। जो वृष्टि आदि के लिए विशेष रूप से या आकाश मंडल के अंदर या ऊपर की सतह में विशेष परिवर्तन या विशेष प्रकार के उसमें चेंज लाने के लिए उस प्रकार के हवन कुंडों का प्रयोग होता है या किया जाता है। इस प्रकार से अलग-अलग जैसे पुत्रेष्टि यज्ञ आदि किए जाते हैं या फिर इस प्रकार के जो अलग-अलग रोग होते हैं उसके लिए योनि कुंड आदि का प्रयोग किया जाता है। तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग कुंडों का प्रयोग लिखा गया, लेकिन सामान्य रूप से सर्व कार्यों की सिद्धि के लिए यह ज्यामितीय आकार का हवन कुंड लाभकारी बताया गया है। और उसमें भी जो सर्व लाभ में विशेष रूप से यह कुंड प्रयुक्त होता है, लेकिन इसमें हमारे शास्त्रों में हम देखें तो यदि हमें 50 या 100 से अधिक आहुतियां देनी होती है तब से हवन कुंड विशेष की वहां अपेक्षा होती है या हवन कुंड विशेष बनाना होता है। यदि उससे पूर्व की यदि अवस्था है, अर्थात हमें 50 या 100 से कम आहुतियां देनी है, तो उसके लिए स्थांडिल, स्थांडिल एक कोई थाली आदि हम कोई भी ले सकते हैं, कोई प्लेट है, थाली है, या नीचे जमीन पर थोड़ी सी मात्रा में शुद्ध कंकड़ पत्थर जो होते हैं छोटे-छोटे, उसको उसके ऊपर थोड़ी सी रेत आदि बिछा करके उसमें गोमूत्र, गोमय आदि से लेपन या फिर उसका छिड़काव आदि करके उसको शुद्ध पवित्र करके और उसके ऊपर समिधा को हम चीन करके व्यवस्थित करके और उसके बाद हम यज्ञ, हवन, AGNIHOTRA आदि करते हैं। तो उसको दैनिक यज्ञ के लिए विशेष रूप से वो स्थांडिल आदि अर्थात 50 से कम जो आहुतियां या 100 से कम जो आहुतियां हैं उसके लिए सामान्य रूप से प्रयोग के लिए लिखा गया है। लेकिन विशेष लाभों के लिए और विशेष प्रयोजन के लिए हमें इस तांबे का यदि हवन कुंड वर्तमान स्थिति के अनुसार हम देखें तो हम एक जगह पे स्थायी रूप से तो बना नहीं सकते, तो हम अपने घर में जहाँ पे भी हम रहते हैं तो हम घर में ही उसको आगे पीछे एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाने में भी आसान होता है। तांबे का होता है तो उसको शुद्ध करने में भी आसानी होती है, या पहले से ही उसके अंदर वो प्रॉपर्टी होती है तो एंटीबैक्टीरियल आदि, तो उससे भी वो शुद्ध रहता है। दूसरा, वो सुचारू होने के कारण जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड आदि जो जनरेट होते हैं या जो भी इस प्रकार की जो क्रिया है उसके लिए लाभकारी होता है। तीसरा, जो हम इसमें अग्नि जलाते हैं तो तांबा पात्र के संपर्क में जब वो अग्नि आती है तो उसमें विशेष प्रकार के तत्वों का समावेश होता है। अर्थात आप अपने घर में भी इस पात्र के अंदर यज्ञ करेंगे तो आप उसको देखेंगे कि उसके अंदर जो फ्लेम निकल रही है, जो आग निकल रही है, जो अग्नि निकल रही है, जो अग्नि की ज्वालाएं हैं, उन ज्वालाओं का जो रंग है वो अलग-अलग प्रकार के रंग की आपको अग्नि देखने को मिलेगी। सामान्य रूप से हमें पीली और लाल प्रकार के रंग की एक अग्नि देखने को मिलती है, लेकिन जब आप तांबे के हवन कुंड के अंदर जब यज्ञ करेंगे तो आपको विशेष प्रकार की अग्नि का दर्शन भी करने को मिलेगा। और उस अग्नि से प्राप्त होने वाली जो गैसें होती हैं वो गैसें हमारे मन के लेकर के हमारे पर्यावरण तक को शुद्ध, पवित्र, संतुलित और व्यवस्थित करने में विशेष भूमिका निभाती है, विशेष लाभ प्रदान करती है। तो इस प्रकार से हवन कुंड एक तो हमारे लिए यज्ञ करने के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। दूसरा, यज्ञ के लिए हमें आवश्यक होता है समिधा। समिधा के रूप में हमारे पास कई सारे हमारे शास्त्रों ने विकल्प अलग-अलग प्रदान किए हैं। उसमें आम है, पीपल है, बरगद है, गुलर है, पलाश है, पाकड़ है, इस प्रकार से अनेकों समिधाओं का प्रयोग है। तो उसमें एक है ये पीपल। ये पीपल की समिधाएं हैं। ये पीपल की जो समिधाएं होती हैं वह समिधाएं विशेष रूप से सौमनस्यकारी होती हैं, वायुमंडल का शोधन करने वाली होती है और ये समिधा जल करके राख हो जाती है, कोयला नहीं बनती है। और इस समिधा को सभी ऋतुओं के अंदर विशेष रूप से प्रयोग किया जाता है और ग्रीष्म ऋतु में भी ये विशेष रूप से प्रयोज्य है, क्योंकि यह जो समिधा है उसको जलने के बाद हमें ऑक्सीजन की जो अपेक्षा होती है वो भी रिलीज करती है। ऐसे वैसे कहा जाता है कि जो यह पीपल का वृक्ष होता है वह पीपल का वृक्ष भी अधिक मात्रा में ऑक्सीजन को छोड़ता है। अधिक मात्रा में वो पीपल का वृक्ष तो ऑक्सीजन छोड़ता है, लेकिन उसी प्रकार से उसकी समिधा के अंतर्गत भी ऑक्सीजन की मात्रा अधिक होती है। और इस समिधा को जब हम जलाते हैं तो इसके अंदर कार्बन की मात्रा ऑलरेडी कम होती है। तो कार्बन की मात्रा जब कम होती है और ऑक्सीजन की मात्रा अधिक होती है तो इसलिए जलने के लिए जो ऑक्सीजन की अपेक्षा होती है, क्योंकि वो वायुमंडल से दहन के दौरान वायुमंडल से हमें ऑक्सीजन देनी होती है, तो जब समिधा के अंदर ही पर्याप्त होती है ऑक्सीजन तो वायुमंडल के अंदर से ऑक्सीजन वो कम मात्रा में एब्जॉर्ब करती है और उसका दहन पूरी तरह से हो जाता है और ये जल्दी जलती है, अच्छे से जलती है। और इसके ऊपर छिलके युक्त हो तो और अच्छी बात होती है। छोटी-छोटी जो टहनियाँ होती हैं उन टहनियों से भी हम इसको समिधाओं को दैनिक यज्ञ के लिए प्रयोग करते हैं। पूर्व काल में यह जो संविधाएँ हैं, उन संविधाओं का प्रयोग इस रूप में किया जाता था कि आसपास का जो जंगल है या जहाँ आश्रम या घर बनते थे तो आसपास में पीपल, बरगद, गुलर आदि की जो छोटी-छोटी टहनियाँ स्वाभाविक रूप से सूख जाती हैं पेड़ के ऊपर और गिर जाती हैं, उस दौरान उसको विशेष रूप से लिया जाता है और उसको संविधा के रूप में प्रयोग करते हैं। और आज हम आपके सामने प्रत्यक्ष रूप से ये सारी संविधा उसी रूप में हम चयन करके लाए हैं। तो वो पीपल की थी, तो ये बरगद की है। ये बरगद की संविधाएँ भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, वायुमंडल का शोधन से लेकर के और अलग-अलग लाभ। और इस लकड़ी को जब हम जलाते हैं तो इसकी जो राख होती है, बरगद की लकड़ी की राख होती है, वो न्यून के बराबर, मतलब नई के बराबर राख निकलती है और बिल्कुल ही कम मात्रा में इसकी राख निकलती है और ये बहुत ही जल्दी से ये जल जाती है और तुरंत अग्नि पकड़ लेती है। और इसमें जो हमको पाँच दस पंद्रह मिनट के लिए जो यज्ञ संपन्न करना है वो बहुत अच्छे से संपन्न होता है। तो ये बरगद की संविधाएं हैं। इसी प्रकार से ये बिल्व की संविधा, ये जो बेल का पौधा होता है, बिल्व वैसे कई सारे प्रकार के रोगों को दूर करने के लिए विशेष करके लाभकारी होता है, लेकिन उसका बिल्व का जो धूम्र और बिल्व को जो जलाते हैं तो उससे प्राप्त जो गैसें हैं वो गैसें विशेष रूप से मानसिक रोगों को ठीक करने के लिए, उन्माद आदि या जो भूत प्रेत आदि अलग-अलग प्रकार की चीजें कहते हैं उसके लिए भी विशेष रूप से ये लाभकारी होती हैं। ये बिल्व की संविधाओं का हम प्रयोग ले सकते हैं। इसी प्रकार पलास, जिसको हम पाकड़ आदि बोलते हैं, तो पलास की संविधा, ये पलास, टेंचू, ढे, अलग-अलग नाम से अलग-अलग जगहों पे बोला जाता है, जिसमें लाल पुष्प खिलते हैं उसके पेड़ के ऊपर। तो यह जो संविधा है पलास की संविधा, पलास की संविधा भी विशेष रूप से मानसिक शांति को देने वाली होती है, समृद्धि को देने वाली होती है, देवी शक्तियों को तृप्त करने वाली होती है। और इसके अंदर जो तेल आदि पाए जाते हैं या जो द्रव्य पाए जाते हैं वो विशेष करके वायुमंडल का शोधन भी करने वाले होते हैं। और जो मानसिक रोग हैं अर्थात डिप्रेशन, स्ट्रेस, तनाव आदि, उनको दूर करने में भी बहुत ज़्यादा उपयोगी और लाभकारी होती है। तो ये संविधाओं का हम प्रयोग ले सकते हैं। तो ये कुछ आपके सामने संविधा रखी, उसमें से एक संविधा अभी जो हम प्रयोग करेंगे, एक ये संविधा है गाय के गोबर के कंडों से बनाई हुई काउ डंग स्टिक। यह संविधा के ऊपर बहुत सारी अलग-अलग रिसर्च और सामने आई कि कानपुर यूनिवर्सिटी के कुछ कृषि वैज्ञानिकों ने इसकी स्टिक बना करके इसके ऊपर उन्होंने देखा तो इसकी जो एफिशिएंसी होती है, अर्थात जलने की जो शक्ति होती है, ताकत होती है, वह एफिशिएंसी इसकी सामान्य लकड़ी की अपेक्षा ढाई गुना ज्यादा होती है। दूसरा, कुछ राजस्थान और गुजरात के कुछ साइंटिस्टों ने इसके ऊपर काम करके बताया, गाय के गोबर के गोसे या उसके बनी स्टिक से माध्यम से जब जलाया जाता है तो जो उस लाश के माध्यम से फैलने वाले उसके दहन से जो टॉक्सिन्स है वो वायुमंडल में नहीं फैलते हैं। तो ये भी एक विशेष बात आई। और कुछ लोगों का ऐसा भी कहना है कि गाय के गोबर के कंडों को जलाते तो उससे ऑक्सीजन भी रिलीज होती है, तो उसके ऊपर कोई प्रामाणिक तथ्य हमारे पास नहीं है, लेकिन हो सकता है। लेकिन ये जरूर है कि इसका हम यज्ञ के रूप में हम प्रयोग करते हैं तो हम जो यज्ञ करते हैं उसमें जब हम पहले से संविधाओं को चीनते हैं, व्यवस्थित ढंग से रखते हैं, तो हमने पहले से जिस प्रकार से ये संविधाओं को हमने चयन किया है, दो संविधा दाएँ से बाएँ और दो संविधा बाएँ से दाएँ की साइड हमने जो ऐसे रखते हैं और बीच में थोड़ा सा इसी के टुकड़े करके डाल देते हैं, थोड़ी सी एक भीगी हुई बाती रख देते हैं और बाद में हम कपूर प्रदीप करके डालते हैं और उसके बाद हम ये संविधाएँ रखते हैं। तो ये चीनी हुई संविधा जिस रूप में हम पहले रखी से वैसा का वैसा यज्ञ हो जाने के पर्यंत या यज्ञ हो जाने के बाद तक वैसी की वैसी मिलेगी। जबकि हम दूसरी लकड़ी का हम उस रूप में प्रयोग लेते हैं तो वह लकड़ी थोड़ी ही देर में टूट जाती है। टूट जाने के कारण हम जो व्यवस्थित रूप से रखना चाह रहे हैं और नहीं रहती, और कभी धुआँ भी थोड़ी बहुत मात्रा में होता है। वैसे पीपल आदि की जो टहनियाँ आपको बताई इस प्रकार के हम तोड़ करके लाते तो उतना धुआँ या ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन ये गाय के गोबर के कंडों की हमने ये विशेषता देखी कि जिस रूप में हमने पहली बार रख दी, यज्ञ हो जाने के पर्यंत तक, यज्ञ के बाद भी आपको वैसा का वैसा मिलेगा। यहाँ तक कि जब आग शांत हो जाएगी और केवल राख बच जाएगी तब भी आपको उसी रूप में मिलेगी। तो इसमें क्या होता है कि हम जड़ी बूटी आदि की आहुतियां देते हैं वो अच्छे से दहन होता है। दूसरा, सामान्य लकड़ी के ऊपर हम जब घी की आहुति देते हैं तो अधिक मात्रा में यदि घी हो जाता है तो नीचे भी उतर जाता है। जबकि ये गोबर की जो संविधाएँ हैं, उन गोबर की संविधाओं के ऊपर यदि हम घी की आहुति प्रदान करते हैं तो वह घृत जैसे ही हम ऐसे डालते हैं तो वो संविधा उसको अवशोषित कर लेती है, अपने अंदर समा लेती है और धीरे धीरे उसको दहनशील कर देती है, मानी वो जल जाती है, घी पूरा जल जाता है, नीचे नहीं जाता है। तो इसके कारण ये, ये भी एक लाभ प्राप्त होता है। दूसरा, इस कंडों को जलाने के बाद जो अवशेष राख के रूप में, भस्म के रूप में हमें जो प्राप्त होती है, वह भस्म भी हमारे लिए बहुत ज्यादा उपयोगी होती है, श्रेष्ठ होती है। उस भस्म को सौंदर्यवर्धक कहा गया है। यदि हम स्किन के ऊपर लगाते हैं, मुख के ऊपर हम लगाते हैं तो सौंदर्यवर्धक होती है। और स्किन के अंदर जो चिकनापन हम कहते हैं, एक चमकीलापन होता है, उसको बढ़ाने वाली होती है। जितना भारत में रिसर्च हुई, उससे अतिरिक्त जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, जापान, न्यूजीलैंड आदि अलग-अलग जगहों पे जो अलग-अलग रिसर्चें भी सामने आई, उसमें भी सामने आया है कि गाय के गोबर के कंडे जलाने से जो गैसें बनती हैं वो सौमनस्यकारी होती है, मन को शांत करने वाली होती है, वायुमंडल का शोधन करने वाली होती है। तो इस प्रकार से इनकी स्वयं की गैस भी बहुत ही ज़्यादा लाभकारी, हितकारी होती है। तो इस प्रकार से गाय के गोबर के कंडों से बनी हुई स्टिक का भी हम प्रयोग ले सकते हैं। और आज हमने ये पतंजलि योगपीठ से भी ये विशेष रूप से गाय के गोबर को लेकर के और उसके अंदर कुछ विशेष जड़ी बूटियों का चूर्ण बना करके उसको मिला करके और फिर उसको सुखा करके स्टिक तैयार की है। और बहुत कम काल में ही पूरे भारतवर्ष के सभी पतंजलि स्टोर्स और ओपन आस्था का जो मंच है उसके ऊपर सब जगह पे आपको ये अवेलेबल उपलब्ध हो जाएगी आस्था पूजा सामग्री के साथ साथ। तो ये हवन स्टिक भी विशेष रूप से हमें लाभ देगी। दूसरा, यज्ञ करने के लिए हमें आवश्यकता होती है गाय का शुद्ध घृत की। गाय का घी जो आपके सामने आज यहाँ पर मैं लेकर के बैठे हुए, गाय के घी का हम विशेष रूप से यज्ञ में प्रयोग लेते हैं। और गाय का घी शुद्ध हो, और इसके लिए परम पूज्य श्रद्धेय स्वामी जी महाराज और परम पूज्य आचार्य श्री महाराज ने ये विशेष रूप से पतंजलि गाय का शुद्ध देशी घी भी सभी जगह पे उपलब्ध कराए, तो इस गाय के घी का हम विशेष रूप से प्रयोग ले सकते हैं। और गाय का घी हमारे लिए कई सारे प्रकार के लाभ देने वाला और बुद्धिवर्धक और उसके साथ साथ वायुमंडल को शुद्ध करने वाला क्या गाय के घी को सर्पी कहा गया है। सर्पी अर्थात सर्प, आप सब लोग जानते हैं, सामान्य रूप से व्यक्ति के सामने सर्प आते ही कहते हैं कि सांप अर्थात डसने वाला। वास्तव में सांप डसने का काम नहीं, अपितु वो वायुमंडल से श्वास प्रश्वास की क्रिया से वायुमंडल के अंदर जो व्याप्त जहर होता है उसको पी जाता है और हमें शुद्ध वायु देता है। इसलिए उनके शरीर में भी वो विशेष रूप से जहर एकत्रित हो जाता है। लेकिन मैं कहना ये चाह रहा था कि जैसे सर्प वायुमंडल में से जहर को अवशोषित कर लेते, ऐसे ही गाय का घी भी जब हम जलाते हैं और उसकी जो फ्लेम बनती है उससे बनने वाला जो धूम्र होता है वो भी वायुमंडल के अंदर व्याप्त जो विषाक्तताएं हैं या जो केमिकल प्रदूषण है या गैसों का जो असंतुलन है उसको संतुलित करने का कार्य गाय का घी करता है। ये भी एक विशेष बात इस गाय के घी के साथ जुड़ी हुई है। और हमने भी अभी वर्तमान में ताजे परीक्षण में आपके सामने रखना चाहूंगा। अभी हमने ये पतंजलि जो गाय का घी है उसको लेकर के जला करके परीक्षण करके कुछ देखा माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण, तो जो सरफेस और एयरबोर्न बैक्टीरिया होते हैं जिसके कारण से अलग-अलग प्रकार की कई प्रकार की व्याधियां हमारे शरीर में होती है और कई प्रकार के इन्फेक्शन हो जाता है, जिसके कारण आज यदि हम पूरे भारतवर्ष का ही नहीं पूरे वर्ल्ड का यदि आंकड़ा हम देखें तो करीब करीब दो करोड़ से ज़्यादा लोग मौत के मुंह में समा जाते हैं माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण अलग-अलग प्रकार के बैक्टीरिया आदि से होने वाली डिजीज से। और हमने ये देखा इस गाय के घी को हमने अग्नि में अंगारों के ऊपर डाला और उससे निकलने वाला जो धूम्र है उस धूम्र को अलग-अलग प्रकार के बैक्टीरिया जो अलग-अलग प्रकार की कई सारी बीमारियां पैदा करने वाले होते हैं, जो हमारे घर में हमारे बर्तनों से लेकर के हमारे कपड़ों से लेकर के हमारे जो सामान घर में यूज होते हैं वहीं पे जो पाए जाने वाले बैक्टीरिया होते हैं अलग-अलग, उन बैक्टीरियाओं को वह सौ प्रतिशत तक नष्ट करने की ताकत रखता है। इतनी गाय के घी में ताकत होती है। और इसको जीवाणुनाशक भी हमारे शास्त्रों में कहा गया है, कीटनाशक के रूप में भी इसको बताया गया है। बैक्टीरिया, कृमि आदि, जिनको पेट में भी कृमि रहते हैं वो भी इसे, इसको खाते हैं तो कृमियों को भी ये दूर करने वाला होता है। तो ऐसे ये घी विशेष रूप से लाभकारी होते हैं। ये हमारे यज्ञ का एक मुख्य भविष्य होता है, अग्नि को बनाए रखने के लिए भी, अग्नि को विशेष रूप से प्रदीप्त करने के लिए भी और अन्य सामग्री आदि को जलाने के रूप में भी, क्योंकि यज्ञ घी को संयोगवाह कहा गया है, घृत और शहद। इस शहद का भी हम विशेष रूप से चम्मच दो चम्मच की मात्रा में प्रतिदिन घृत में मिला करके या वैसे ही हम एक आधी आहुति दे सकते हैं, क्योंकि ये दोनों ही संयोगवाह कहे गए हैं। संयोगवाह उसको कहते हैं जो अपने गुण को भी नहीं खोते हैं और अन्य के गुणों को भी अपने में धारण कर लेते हैं। तो घृत और शहद जो भी हम जड़ी बूटियों की हम आहुति प्रदान करेंगे, ये सामग्री है हमारे पास जो जड़ी बूटियों का सम्मिश्रण है, कई सारी इसमें सुगंधित, जैसे ये जावित्री है आपके सामने, ये कुछ जावित्री है। ये जावित्री वैसे थोड़ी महंगी होती है, लेकिन ये जावित्री दक्षिण भारत आदि में देखें तो विशेष रूप से साग सब्जियों में आदि में प्रयोग होता है। जावित्री, जायफल दोनों एक ही प्रजाति के, एक ही मतलब पौधे से उत्पन्न होने वाले प्रोडक्ट होती है। तो जावित्री विशेष करके सुगंधी भी बताई गई है, कीटनाशक भी होती है। और आज वर्तमान में जो कोरोना वायरस का बहुत बड़ा प्रकोप चल रहा है, उसके लिए गाय के घी का आप हवन करिए। गाय के घी को हवन करने के बाद धूम्र कीजिए। गाय के घी के साथ साथ अपामार्ग चिड़चिड़ा कहा जाता है वह, और ये जावित्री है और काले तिल, इनको आप अंगारों के ऊपर डालिए और हवन कीजिए। उससे उत्पन्न जो गैसें होती हैं वह माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण को खत्म कर देती है। हमने जो परीक्षण करके पाया, आगे आपको विस्तार रूप से बताएँगे, लेकिन आज पहले दिन ही थोड़ा सा आपके सामने ये चीजें रखने का प्रयास कर रहा हूँ। तो आप कोरोना वायरस से जो हम पीड़ित है आज, तो उसे भी बचाव के लिए तो ये सामग्री जो हम यज्ञ करते हैं उसके लिए जिस सामग्री की हमें अपेक्षा होती है वह सामग्री में सुगंधित द्रव्य होते हैं, जैसे जावित्री, जायफल, इलायची, लौंग, तुलसी आदि कुछ सुगंधित। इसी प्रकार से पुष्टिकारक, जैसे इसमें ये अश्वगंधा है, अश्वगंधा के साथ ये मखाने हैं, ये कुछ जड़ी बूटियां होती है पुष्टिकारक होती हैं, अर्थात दृहाणीय बृहाणीय होती हैं, हमें पुष्टि प्रदान करने वाली होती है, वीर्यवर्धक होती हैं। इसी प्रकार ये गूगल आदि कुछ जो द्रव्य होते हैं जो सुगंधित भी होते हैं, पुष्टिकारक भी होते हैं और रोग निवारक भी होते हैं। तो गूगल विशेष करके लाभकारी होता है। ये जो आपके सामने अलग से भी गूगल रखा है, तो हमें अपने घर में भी गूगल का विशेष रूप से प्रयोग करना चाहिए, यज्ञ के रूप में भी और यज्ञ के बाद धूम्र करने के लिए भी, क्योंकि यह जो गूगल होते हैं, न तम यक्ष्मा आरुंधते नैनम सप्तो अश्नुते यम भेषजस्य गुलगुलो सुरभिर्गंधो अश्नुते, सभी प्रकार की बीमारियों यातनाओं से मुक्ति पाने के लिए और सभी प्रकार स्ट्रेस, तनाव, चिड़चिड़ापन और पीड़ाओं से दूर रहने के लिए यथर्ववेद में कहा गया कि जिस घर में और जिस व्यक्ति को इसकी धुनी प्राप्त होती है उसको कैसे किसी भी प्रकार के रोग प्राप्त हो सकते हैं। और अग्नि पुराण में भी घृत गुलगुलो होमे च सर्वोत्पादादि मर्दनम, घृत गाय का घी और गुगुल के होम से सभी प्रकार के जो उत्पाद होते हैं, जो पाँच तत्वों का जो असंतुलन है वो भी ठीक हो जाए। तो गूगल का भी हमें प्रयोग लेना चाहिए। और एक सामग्री जिसमें पुष्टिकारक, सुगंधित, रोग निवारक और मिष्ट जो मीठे गुण युक्त पदार्थ होते हैं उसका हमें विशेष रूप से इसमें प्रयोग करते हैं, उन द्रव्यों को एकत्रित करते हैं। और ये नहीं है तो आप अपने घर में केवल चावल से हवन कर सकते हैं, केवल काले तिल से हवन कर सकते हैं। उसके साथ आपको हो मिल गया तो थोड़ा मात्रा में उसमें हम जौ भी मिला सकते हैं। इसी प्रकार से जो चिड़चिड़ा अपामार्ग सब जगह पे उपलब्ध बहुत सर्वोत्तम औषधि है। अपाम हर्षति इति अपामार्ग, जो सभी प्रकार के रोगों का मर्दन कर देती है, पीस देती है, नष्ट कर देती है सभी रोगों को, और सभी प्रकार के अशुभों से मुक्ति दिलाने वाला काम जो करती हैं वो अपामार्ग चिड़चिड़ा होती है, तो उसका भी हम प्रयोग ले सकते हैं। फिर ये जावित्री, जायफल, इलायची और तगर, ये सुगंधित जड़ी बूटियों के अंदर देखा जाता है, तो ये तगर है आपके सामने। तो ये जड़ी बूटियों के अंदर जो आपके साथ जो ये जड़ी बूटियां पतंजलि आस्था हवन सामग्री और पतंजलि यह दिव्य हवन सामग्री, ये दो हवन सामग्री आपको पतंजलि सभी स्टोर्स के ऊपर उपलब्ध हो जाएगी। इससे अतिरिक्त ओपन बाजार में भी ये उपलब्ध है। तो इन जड़ी बूटियों को आप अपने घर पे ला सकते हो और इसमें ये सारी पुष्टिकारक, सुगंधित, रोग निवारक आदि जो जड़ी बूटियों की अपेक्षा होती है उन सारी जड़ी बूटियों का ऑलरेडी इसमें समावेश है और इन जड़ी बूटियों से हम हवन करेंगे। और इसके अंदर आप इसको घर में ला करके इसके साथ साथ इसमें थोड़ी मात्रा में आप काले तिल और थोड़ा सा घृत मिला सकते हैं और इसके साथ साथ थोड़ी मात्रा में जौ आदि भी मिला सकते हैं, चावल भी मिला सकते हैं। तो इस प्रकार के कुछ और भी आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन आप इस सामग्री से आप हवन करेंगे तो रोगों से भी मुक्ति पाएंगे।
से ज़्यादा अभी हम योग और यज्ञ को ही बढ़ाते चले जा रहे हैं।
यज्ञ भारतीय संस्कृति का मूल है।
तो आइए हम संकल्प लें, संसार के श्रेष्ठतम कर्म यज्ञ को अपनाएं। पिंड और ब्रह्मांड में संतुलन कायम करने वाले यज्ञ को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएं एवं प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करें।
विश्व स्वास्थ्य का एक नारा, यज्ञ से होगा जग उजियारा। भारतीय संस्कृति की अमूल्य विरासत यज्ञ की महिमा को जानने हेतु वैदिक चैनल पर प्रतिदिन प्रातः एवं सायं साढ़े ग्यारह बजे Yagya MAHIMA कार्यक्रम से जुड़ें। विशेष जानकारी हेतु संपर्क करें। मोबाइल नौ शून्य छह आठ पाँच छह पाँच तीन शून्य छह।